हेलो फ्रेंड, नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। एंड मैं आपको बता दूं कि आज का ये वीडियो बहुत ही अलग होने वाला है। मैं इस वीडियो में आपको लाइव बताऊंगा कि आप अपने किसी भी बैंक के एटीएम का नया पिन कैसे जनरेट कर सकते हैं, क्योंकि मैंने आज से कुछ महीनों पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि आप एटीएम से पैसे कैसे निकाल सकते हैं और उस वीडियो पर आपका बहुत अच्छा सपोर्ट भी रहा। एंड उसमें अधिकांश कमेंट्स यही आ रहे हैं कि भाई हम एटीएम का नया पिन कैसे बनाएं। तो भाई मैं आपके लिए एकदम फ्रेश वीडियो लेकर आ गया हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना नया एटीएम का नया पिन कैसे जनरेट कर सकते हैं एंड इसके लिए आपको कौन कौन सी सावधानियां रखनी पड़ेगी, क्योंकि आपकी एक गलती आपके पूरे बैंक अकाउंट को खाली कर सकती है। और मैं आशा करता हूं कि आप मुझे इस वीडियो पर भी अच्छा सपोर्ट करेंगे। तो चलिए विदाउट टाइम इन्वेस्ट किए मैं आपको बता देता हूं कि आप अपने एटीएम का न्यू पिन कैसे जनरेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको बता दूं कि आपका अकाउंट जिस भी ब्रांच में खुला है तो आपका नया एटीएम का पिन उसी एटीएम से जनरेट होगा। जैसे कि आपका बैंक का अकाउंट बैंक ऑफ इंडिया में है तो आप बैंक ऑफ इंडिया के किसी भी एटीएम मशीन से अपना नया पिन बना सकते हैं। और अगर आपका बैंक का अकाउंट एसबीआई में है तो आप एसबीआई के किसी भी एटीएम मशीन से अपना पिन बना सकते हैं। लेकिन ऐसी बहुत सारी बैंक भी है जिसका एटीएम पिन आप किसी भी बैंक के एटीएम के मशीन से बना सकते हैं।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप?
तो मैं यहाँ पर आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के एटीएम का नया पिन जनरेट करके दिखाने वाला हूँ। और यहाँ पर मेरे पास एटीएम मशीन भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की है। और अगर आप दूसरी बैंक का एटीएम पिन जनरेट करना चाहते हैं तो भी आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि सभी बैंकों के एटीएम का नया पिन जनरेट करने की जो प्रोसेस होती है वो एक जैसी ही है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर अपने एटीएम कार्ड को मशीन में लगाना है और ध्यान रहे कि आपके एटीएम पर जो चिप लगा हुआ है वो ऊपर साइड में और आगे की साइड में होना चाहिए। एटीएम कार्ड लगा देने के बाद में एटीएम कार्ड को मशीन में ही छोड़ देना है। यहाँ पर कुछ देर प्रोसेसिंग के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो जैसे कि हमें यहाँ पर न्यू पिन जनरेट करना है तो आपको इस बटन पर क्लिक कर देना है। और अगर आपके एटीएम मशीन में ऐसी कोई बटन नहीं है तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, क्योंकि बहुत सारे एटीएम मशीन ऐसी होती है जिसमें कोई भी बटन नहीं होती है, तो आपको उसी ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। इसके बाद में यहाँ पर आपको अपना बैंक का अकाउंट नंबर डालना है, मतलब कि आपको अपना यहाँ पर खाता नंबर डालना है जो कि ग्यारह अंकों का होता है। ये आपको आपकी पासबुक में मिल जाएगा। अकाउंट नंबर डाल देने के बाद में यहाँ पर कंफर्म पर क्लिक कर देना है। एंड इसके बाद में यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और ध्यान रहे कि अपना मोबाइल नंबर वही डालना है जो आपके बैंक अकाउंट से लिंक है, क्योंकि आपके उसी मोबाइल नंबर पर आपको एक ओटीपी मिलेगा। तो यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल देने के बाद में सिंपली कंफर्म पर क्लिक कर देना है। एंड फिर आपके सामने कुछ इस तरह का एक मैसेज शो होगा, तो यहाँ पर भी आपको कंफर्म कर देना है। इसके बाद में यहाँ पर कुछ प्रोसेसिंग होगी। आपने जो बैंक अकाउंट नंबर और मोबाइल नंबर डाला है बस उसी की यहाँ पर जांच की जा रही है। और अगर आपका अकाउंट नंबर और मोबाइल नंबर दोनों सही है तो यहाँ पर आपको एक स्लिप मिल जाएगी और आपके मोबाइल नंबर पर आपके एटीएम का एक नया पिन सेंड किया जाएगा। लेकिन यहाँ पर बहुत सारे लोग इस मैसेज में कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि वो इस नंबर को एटीएम पिन समझ लेते हैं। तो आपको बता दूं कि ये आपका एटीएम पिन नहीं है, ये तो आपके जो एटीएम कार्ड का नंबर होता है उसके लास्ट के फोर डिजिट है।
आपका एटीएम पिन यहाँ पर नीचे इंग्लिश में लिखा हुआ रहता है, तो इस बात की आप जरूर ध्यान रखना। तो यहाँ पर मशीन से स्लिप निकालने के बाद में सिंपली एटीएम कार्ड को भी निकाल लेना है और मोबाइल नंबर पर मैसेज आने के बाद में आपको फिर से यहाँ पर अपना एटीएम कार्ड को लगा देना है। यहाँ पर थोड़ी देर वेट करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और इसके बाद में यहाँ पर आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन बैंकिंग पर क्लिक करना है एंड इसके बाद में आप यहाँ से अपने लैंग्वेज को चूज कर सकते हैं। आपको जिस भी भाषा में इस एटीएम मशीन को चलाना है तो सिंपली आप यहाँ से उस भाषा को सिलेक्ट कर लीजिए। तो जैसे कि मैं यहाँ पर इंग्लिश को सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसके बाद में यहाँ पर कोई भी दो नंबर डाल दीजिए। आप यहाँ पर अपने हिसाब से कोई भी दो नंबर को डाल सकते हैं, इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। नंबर डाल देने के बाद में यहाँ पर यस पर क्लिक कर देना है एंड इसके बाद में यहाँ पर आपको अपना एटीएम पिन डालना है जो कि आपके मोबाइल पर मैसेज में आया हुआ है। आप जैसे यहाँ पर पिन डालेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपका एटीएम कार्ड तो एक्टिवेट हो गया और उसका पिन भी बन चुका है। जो आपके मोबाइल नंबर पर पिन आया था वही आपका एटीएम का पिन है। लेकिन भाई आपको यहाँ पर से अपना मनपसंद एटीएम पिन रखना है। आपके मोबाइल नंबर पर जो पिन आया था आपको सिंपली उसे चेंज कर देना है। तो आपको अपना एटीएम पिन चेंज करने के लिए सिंपली यहाँ पर पिन चेंज पर क्लिक करना है और इसके बाद में आप यहाँ से अपने हिसाब से कोई भी एटीएम पिन बना सकते हैं। आपको यहाँ पर ऐसा पिन डालना है जो आपको हमेशा याद रहे, आप उस पिन को कभी ना भूले। तो यहाँ पर वो पिन डाल देना है एंड इसके बाद में यहाँ पर दोबारा से वही पिन को वापस से डाल देना है। एंड इसके बाद में यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना है और कुछ ही देर में आपका एटीएम पिन चेंज हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर मेरा सक्सेसफुली एटीएम पिन चेंज हो गया है। तो भाई आप इस तरह से अपने एटीएम का नया पिन बना सकते हैं। और भाई आपको ये ध्यान रखना है कि आपको ये एटीएम पिन अपने फैमिली के अलावा किसी भी अनजान व्यक्ति को नहीं बताना है, क्योंकि आपकी एक गलती आपके पूरे बैंक अकाउंट को साफ कर सकती है। और भाई आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना। तो चलिए मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ में। जय हिंद।